ram mandir का इतिहास भारतीय धार्मिक और सांस्कृतिक परंपरा के गहरे संबंधों से जुड़ा हुआ है। इसकी कहानी लॉर्ड राम, भगवान विष्णु के एक अवतार के पूज्य स्वरूप के साथ और उनके नाम पर समर्पित एक शानदार मंदिर के निर्माण से शुरू होती है। ayodhya नगर उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है और हजारों वर्षों से लॉर्ड राम के साथ जुड़ा हुआ है। हिंदू एपिक रामायण के अनुसार ayodhya अंतिम कोसल राज्य की राजधानी थी, जिसे राजा दशरथ शासित करते थे, जो लॉर्ड राम के पिता थे। कहानी में बताया गया है कि राम, उनकी पत्नी सीता और उनके विश्वासी साथी लक्ष्मण को चौदह वर्षों के वनवास के लिए निकाला गया। रामायण और उनके विजयी वापसी की कहानी के अनुसार राम ने rawan नामक राक्षस राजा को हराया और ayodhya में विजयी वापसी की। ayodhya में ram mandir का विवादित स्थान, जहां मंदिर का निर्माण हुआ, दशकों से विवाद का केंद्र रहा है। सोलहवीं सदी में मुगल सम्राट बाबर द्वारा बनवाया गया मस्जिद बाबरी मस्जिद इस स्थान पर खड़ी थी। हिंदू और मुस्लिम समुदायों के बीच इस जमीन के स्वामित्व पर विवाद बढ़ा। राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद का आधुनिक युग उन्नीस सौ अस्सी के दशक में चरम पर रहा। हिंदू संगठन और राजनीतिक नेताओं ने यहां पर एक महान मंदिर का निर्माण करने की मांग की और कहा कि बाबरी मस्जिद ने पूर्व में मौजूद एक हिंदू मंदिर को गिराकर बनाई गई थी। इस दावे का समर्थन ऐतिहासिक जानकारी और करोड़ों हिंदुओं की धार्मिक भावना से किया गया। उन्नीस सौ बानवे के दिसंबर छह को एक बड़े हिंदू कार्यकर्ता का समूह ने बाबरी मस्जिद को तोड़ दिया, जिससे भारत भर में भारी सांप्रदायिक हिंसा फैली। ये घटना देश के इतिहास में एक महत्वपूर्ण और विवादास्पद युग की निर्देशिका बना। तोड़फोड़ के बाद जमीन के स्वामित्व पर कानूनी युद्ध जारी रहा। दो हज़ार उन्नीस से पहले सुप्रीम कोर्ट ने दो हज़ार दस में एक विवादित निर्णय दिया, जिसमें बाबरी मस्जिद के तहत रखे गए इलाके को तीन हिस्सों में बांट दिया गया, एक हिस्सा मुस्लिमों को, एक हिस्सा हिंदुओं को और तीसरा स्वतंत्र न्यायिक समिति को। दो हज़ार बीस में सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐतिहासिक निर्णय दिया और ayodhya में हिंदुओं के लिए एक नया मंदिर बनाने की अनुमति दी। उसने भी निर्धारित किया कि मुस्लिम पक्ष को दूसरी जगह अदायगी दी जाए जहां उन्हें एक बड़ी मस्जिद बनाने की अनुमति है। इसके बाद पाँच अगस्त दो हज़ार बीस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शिलान्यास समारोह में शिला पूजन किया और ram mandir की नींव रखी। इसके बाद से एक नया युग शुरू हुआ है जो भारतीय समाज को एकता, धार्मिक समर्पण और सामूहिक सांस्कृतिक समृद्धि की दिशा में आगे बढ़ने का संकेत करता है।